आप सभी को मेरा नमस्कार and welcome back to your own channel Dream Dose. Again there will be five questions, five out of five आपको ला के दिखाना है कि हाँ सर मैं दरोगा के लिए वेल प्रिपेयर्ड हूँ और मैं आज फाइव आउट ऑफ फाइव लेके आया हूँ। कोई बात नहीं अगर आज आप फाइव आउट ऑफ फाइव नहीं ले आ पाते हो, अगर कुछ लोग नहीं ला पाते या बहुत लोग नहीं ला पाएंगे तो कोई बात नहीं है। आज आप कुछ सीख के जाने वाले हो इस वीडियो से जो आपका एक सीट कंफर्म करेगा आपके दरोगा प्री और ESI Mains में, ठीक है। चलो तो एक चीज़ आपको समझ लेना है, पहले हम अपने खुद आप ट्राई करना, ठीक है, पहले आप खुद ट्राई करो उसके बाद मेरे सॉल्यूशंस देखना, ठीक है। तो ये आज का आज का पांचवा वीडियो है, ठीक है। ये मतलब टोटल इस सीरीज़ में पांच वीडियो अब हो चुके हैं। आशा करता हूँ आपने पहले का वीडियो कंप्लीट कर लिया होगा, ठीक है। देखो हमने जब एग्जाम दिया था, ठीक है, मेरा प्लस पॉइंट यही था, चाहे वो दरोगा हो चाहे ESI हो, मैथ्स मेरा स्ट्रॉन्ग था, ठीक है। तो अगर आप भी चाहते हो, इसमें भी नहीं बीपीएससी में भी, तो अगर आप भी चाहते हो कि ठीक है अच्छा मार्क्स के साथ एग्जाम निकालो तो मैथ्स स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। और daroga mains में तो आपको पता ही है, विदाउट मैथ्स आप फाइनल सिलेक्शन नहीं ले सकते। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग कि पहला क्वेश्चन आपके, find the least number which should be added to one four five six so that it is divisible by six five four without leaving any remainder. मतलब वो छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसको वन फोर फाइव सिक्स में जोड़ने पर वो छः पाँच चार से पूरी तरीके से विभाजित हो जाए और कोई भी शेषफल ना बचे। देखो अगर आप इसको बाय प्रोसेस जाओगे, जैसा कि हम हमेशा कहते हैं, हम यहाँ आपको एग्जाम अप्रोच बताने के लिए कि एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे किए जाते हैं। तो बाय प्रोसेस जाएगा तो क्या करोगे, पहले तो आप इसका एलसीएम निकालोगे। किसका एलसीएम निकालोगे आप? पहले आप इसका एलसीएम निकालोगे सबसे कि जितने भी आपको नंबर यहाँ दिए हुए हैं, ठीक है, उसका आप सबसे पहले निकालोगे। उसके बाद आप क्या करोगे, उसको मल्टीपल देखोगे कि कितने बारे में ये कट सकता है, उसके बाय नियर बाय नंबर देखोगे, ठीक है। बट हम प्रोसेस में नहीं जाएंगे, हम अपना थोड़ा सा दिमाग यूज करेंगे। और हमने क्या पर रखा है, देखो वन फोर फाइव सिक्स ये आपका नंबर है, इसमें क्या ऐड करें, छः, सिक्सटी वन, फोर्टी फोर या सिक्सटी वन, कि मेरा ये देखो ये तो आप तभी कर पाओगे ना इस तरीके से विद इन ए सेकेंड, ठीक है, जब आप पहले इन चीज़ों को कर रखे होगे, प्रैक्टिस मायने रखता है और वो प्रैक्टिस मैं कर पा रहा हूँ आपको। देखो तो क्या है कि छः है, पाँच है, चार है, तो आपको पता होगा जब आपने नंबर सिस्टम पढ़ाया था हमने, तो वो नंबर जो पाँच से विभाजित होगा उसके अंत में क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, पाँच आना चाहिए। तो इस नंबर के साथ, ठीक है, ऐसा मैं क्या नंबर जोड़ूं, क्योंकि मैंने पाँच को क्यों पकड़ा है, क्योंकि पाँच को क्या है कि उसका डिविजिबिलिटी से हम आंसर निकाल लेंगे। तो पाँच के साथ मैं क्या ऐड करूं यहाँ कि वो जीरो हो जाए, चाहे फाइव ऐड करें। तो अगर मैं छः ऐड करता हूँ तो यहाँ नीचे बारह आ जाएगा, टू आ जाएगा लास्ट में, तो ये हो नहीं सकता। अगर सिक्स यहाँ सिक्सटी वन करूँगा तो सात आ जाएगा, वो भी नहीं हो सकता। फोर्टी फोर करूँगा तो ये दस आ जाएगा, ठीक है, दस आ जाएगा, हाँ ये चांसेस है, ये हो सकता है। बट सोलह फिर ऐड करूंगा तो ये नीचे यहाँ दो आ जाएगा, मतलब इसका जो आंसर होगा ये होगा आपका फोर्टी फोर। देखो कैसे फोर्टी फोर अगर आप यहाँ ऐड करते हो तो ये हो जाएगा आपका जीरो, पाँच चार नौ, नौ ये हो जाएगा आपका दस, ठीक है, ये हो जाएगा आपका पाँच और ये हो जाएगा एक। अब देखो जीरो है पाँच से, मतलब ये डेफिनेटली है तो पाँच से डिविजिबल होगा। क्या ये फोर से डिविजिबल होगा? लास्ट का दो नंबर फोर से डिविजिबल हो रहा है तो होगा ही होगा, ठीक है। उसके बाद आपका क्या ये सिक्स से डिविजिबल होगा? सिक्स से डिविजिबल मतलब क्या, दो और तीन से होना चाहिए, तो तीन से होगा क्योंकि इसका सम कितना आ रहा है, पाँच एक छः टोटल आ रहा है, और दो लास्ट में जीरो और टू होगा तो टू से भी होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर। देखो हम बताना ये चाह रहे हैं कि एग्जाम में जो होता है क्विकली आपको करना है, ठीक है, ताकि आपके ऊपर प्रेशर ना आए, क्योंकि जो मेंस का पेपर होगा उसमें बहुत सारे क्वेश्चन मैथ्स रीजनिंग के होंगे, ठीक है। चीज़ें अप्रोच समझ में आ गया, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये आपको कहाँ से, तो डिविजिबिलिटी रूल जो नंबर सिस्टम में आप सीखोगे वहाँ से, ठीक है। उसके बाद P and Q are in ratio, ठीक है, फोर इज टू थ्री, और उसका एलसीएम इतना दिया है तो पी प्लस क्यू। अगर आप मेरा व्हाट्सएप में आप मेरे कनेक्टेड हो, मेरे नंबर आपने सेव करके रखा है, तो ये आप विद इन ए सेकंड ये क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको बहुत ही अच्छा इसका एक मेथड बताया था, ठीक है। तो अगर व्हाट्सएप से नहीं जुड़ो, नीचे आ, ये होगा लिंक होगा, जुड़ जाना व्हाट्सएप से, ठीक है, स्टेटस में डालते रहता हूँ। अब देखो इसमें क्या है, मैंने आपको क्या सोचाया था कि जो LCM by HCF equal to क्या होता है, ratio of ratio of product of two number. मतलब किसी भी दो नंबर का अगर आपको एलसीएम बाय एचसीएफ, ठीक है, ये फॉर्मूला आपको काम कर जाएगा। मतलब देखो मैं कहना क्या चाहता हूँ आपको, देखो एलसीएम बाय एचसीएफ मुझे क्या निकालना है, ये दो नंबर का निकालना है कि सम करके कितना आएगा, ठीक है। तो एलसीएम मुझे कितना पता है, थर्टी सिक्स है, बट मुझे एचसीएफ नहीं पता है, तो मैं एचसीएफ यहाँ रख दूंगा और ratio of product of two number, of two number जो आपको दिया हुआ है, तो इन दोनों का मुझे रेशियो दिया हुआ है, तो इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ कितना आ जाएगा, बारह का बारह, चौबीस और छत्तीस, तो एचसीएफ मेरा निकल गया यहाँ कितना, तीन। तब एचसीएफ मेरा तीन निकल गया, तो पहला नंबर क्या होगा, क्योंकि एचसीएफ ही तो हम निकालते हैं तभी तो वो चीज़ रेशियो में आता है। आपने अगर चीज़ों को सही से पढ़ा है, ध्यान से समझो, ठीक है, आपने आज तक एचसीएफ को समझा नहीं। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ बारह, यहाँ लिखता हूँ सोलह, ठीक है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर इंटू थ्री लिख सकता हूँ, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर इंटू फोर लिख सकता हूँ। तो इन दोनों में कॉमन क्या है, फोर है, कॉमन है। तो अगर मुझे इसे रेशियो में बनाना है तो थ्री इज टू फोर लिख सकता हूँ, क्योंकि मैंने चार इसमें से भी निकाल लिया, चार इसमें से भी निकाल लिया, कॉमन चीज़ वही मेरा क्या होता है, एचसीएफ होता है। समझ में आया? यस। तो देखो, तो आपका यहाँ एचसीएफ क्या हो गया, थ्री हो गया, तो इसको मैं करूँगा तो ये बारह आ जाएगा, मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि मेरा नंबर बन गया, ठीक है, और थ्री इंटू थ्री करूँगा तो ये नाइन हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बारह, इसको ऐड करोगे तो इक्कीस आपका आंसर आ जाएगा। आपको क्या याद रखना है, LCM by HCF equal to product of किसका, जो दोनों नंबर का जो रेशियो दिया होगा उसका प्रोडक्ट कर लेना, ठीक है। एलसीएम बाय एचसीएफ, ये मैंने फॉर्मूला। अब देखो इसको और किस तरीके से कर सकते हैं। देखो मैंने क्या समझाया, मैंने मान लिया कि एचसीएफ मेरा एक्स है, तो फोर एक्स एक नंबर हो गया, दूसरा हो गया मेरा थ्री एक्स। एलसीएम अगर मैं लेता हूँ तो एलसीएम एक ऐसा नंबर होता है तो दोनों नंबर से डिवाइड हो जाएगा, मतलब क्या ट्वेल्व एक्स इसका एलसीएम होगा। देखो एलसीएम एचसीएफ का मतलब आपको समझना है, ठीक है, निकालना तो आप विद इन ए सेकेंड निकाल लोगे। ये हो गया आपका थर्टी सिक्स, तो एक्स का मतलब हो गया बारह का बारह, चौबीस बारह छत्तीस, तीन हो गया।
अगेन तो एक्स मेरा निकल गया, तो एक हो गया आपका बारह, ठीक है, और दूसरा हो गया आपका नौ, तो इक्कीस इस तरीके से भी कर सकते हो आप, ठीक है, तो इक्कीस इसका आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, तो अभी आपने दो क्या सीखा, आपने आपने पहले सीखा एक डिविजिबिलिटी रूल से किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है, दूसरा आपने सीखा H C F L C M के क्वेश्चंस दो दो तरीके से हमने सीखा है, ठीक है। अब ये देखो, बहुत ही ये देखना, ये बस इस तरीके से पेपर में लिखा होता है, सिर्फ ए नंबर है, ये बी ऑप्शन है, ये सी है और ये आपका डी है। देखिए what is the cost price if the gain, देखो ये ध्यान से समझना, क्वेश्चन बहुत ही ईजी है पर वो आपका माइंड चेक कर रहा है, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देना। What is the cost price of a product if the gaining in a selling इतना इज़ थर्टी परसेंट, मतलब उसका क्रय मूल्य क्या होगा जब उस सामान को सत्ताईस हज़ार एक सौ बीस में जब बेचा जाता है तो तेरह परसेंट का लाभ होता है। हमने आपको बहुत बार समझा रखा है, अगर हम इसको निकालना चाहें तो आपको पता है इस अगर ये ये क्वांटिटी दिया हुआ है तो हम लोग कैसे सीपी कैसे निकालते हैं, सीपी इक्वल टू होता है हमारा एसपी हंड्रेड और यहाँ क्या होता है हमारा hundred plus minus profit loss, ठीक है। तो एसपी क्या है मेरा, इसको आप और तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है, पर मैं एकदम बेसिक से आपको बता रहा हूँ। एसपी कितना है मेरा टू सेवन वन टू जीरो, ठीक है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और मेरा क्या हंड्रेड है और मेरा क्या है प्रॉफिट हुआ है, तो मैं यहाँ कर दूंगा ये। तो अब जो यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आता है कि इतना बड़ा है आप इसको सॉल्व कैसे करोगे, इतना जो बड़ा आपका जो ये आ गया तो आपको लगता है कि वो आपसे सॉल्व करवा के दिखाना चाहता है, वो आपसे कुछ थोड़ा सा आपको माइंड चेक कर रहा है क्या। तो देखो मुझे पता है कि यहाँ कोई रेशियो में नहीं है, रेशियो में जब नहीं है मतलब पॉइंट्स में नहीं है, दशमलव में नहीं, तो डेफिनेटली ये इससे कटता होगा। अगर ये इससे कटता होगा तो मतलब क्या है, ये मुझे टू ला, टू लाना पड़ेगा तभी तो ये इसको काट पाएगा। तो मतलब यहाँ क्या मल्टीप्लाई होगा, फोर मल्टीप्लाई, क्योंकि तीन के जो टेबल होता है उसमें फोर ही होगा, जिसको अगर मल्टीप्लाई करें थ्री से तो ट्वेल्व होगा। ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया, मतलब जो भी लास्ट में होगा उसका वो फोर होगा, ठीक है, फोर होगा। देखो इसका लास्ट में क्या है, थ्री है, ठीक है, तो ये तो होगा नहीं क्योंकि थ्री थ्री नाइन हो जाते तो ये तो आएगा नहीं। फिर से ये क्या है, अटका चौबीस, ठीक है, तो ये भी तो हो नहीं पाएगा, समझ में आ रहा है, क्योंकि अटका सोलह चौबीस आ जाएगा, पर मुझे कितना चाहिए, टू चाहिए सिर्फ, क्योंकि ये तो जीरो है, जीरो से तो हमें मतलब नहीं होता, लास्ट में जीरो ही होगा, ठीक है। उसके बाद आप देखो ये फोर है तो हाँ ये हो सकता है, सिक्स करोगे तो अट्ठारह आ जाएगा, तो इसका जो आंसर होगा आप विद इन ए सेकेंड मार सकते थे टू फोर डबल जीरो। इसी तरीके से ऑप्शन मैंने कई बार एग्जाम में मारा, ठीक है, बस वो आपका माइंड चेक करना चाहते हैं। चलो अब ये देखो द सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है, एट टेन परसेंट पर एनम, ठीक है, साधारण ब्याज का बात कर रहे हैं, the simple interest at ten percent per annum on a deposit of for two years is rupees चार हज़ार, मतलब सिंपल इंटरेस्ट पे, ठीक है, दो वर्ष में, ठीक है, दस परसेंट पे उसको चार हज़ार रुपया मिलता है। इसी जगह अगर कंपाउंड इंटरेस्ट होता, वही बोला जाएगा कि कंपाउंडेड ऑन एनुअल बेसिस, तो कितना ज़्यादा उसको इंटरेस्ट मिलता है। एक जमा राशि पर दो वर्ष में दस परसेंट के वार्षिक साधारण ब्याज पर दर से मिलने वाला ब्याज है चार हज़ार, ठीक है। यदि ब्याज वार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि रूप में संयोजित होता तो कितना उसको मिलता। आप इसको ओरली कर सकते हो। देखो एसआई मतलब क्या होता है, जो हर साल मुझे इक्वल क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। तो अगर मुझे दो साल में चार हज़ार मिला तो पहले साल मुझे कितना मिला होगा, दो हज़ार मिला होगा, और दूसरे साल में कितना मिला होगा, दो हज़ार मिला होगा। आपको पता है जो सिंपल इंटरेस्ट और चक्रवृद्धि ब्याज में डिफरेंस क्या होता है, पहला साल तो दोनों सेम ही होता है, दूसरे साल क्या मिलता है, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलता है। तो ये हो गया आपका पहला साल, ये हो गया आपका दूसरा साल। तो पहला साल जो दो हज़ार मिला था, अब इस, इस पे इंटरेस्ट मुझे मिलेगा दूसरा साल में कितना मिलेगा, सिंपल दस परसेंट, इसका दस परसेंट कितना होता है आपका, ये होता है दो सौ। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, दो सौ जो हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ओरली कर सकते थे अगर थोड़ा अगर आपने सही से पढ़ रखा है। अब ये देखो, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, टोटल पांच क्वेश्चन आपका हो जाएगा। और एक चीज़ मैं समझाता हूँ आपको, जो प्री अगर आप देने वाले हो दरोगा का, ठीक है, श्योर है आपको एक क्वेश्चन परसेंटेज को यूज करके आपको प्रॉफिट और लॉस या कंपाउंड इंटरेस्ट, क्योंकि ये एक ऐसा सेक्शन अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस से अगर वो क्वेश्चन पूछ लिया, मतलब क्या वो आपका क्या परसेंटेज भी चेक कर लिया, अगर वो आपको सी I S I से पूछ लिया, मतलब साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज से पूछ लिया, तो मतलब क्या उसमें भी आपका परसेंटेज चेक कर लिया। तो उसी चीज़ आप श्योर है क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ई एस I में भी था, ठीक है, और हमारा जो हमने प्री दिया था उसमें भी था। देखो the difference between the selling price of an item at a profit of nine percent and seven percent is इतना, ठीक है। फाइंड द कॉस्ट प्राइस. एक वस्तु को नौ परसेंट लाभ पर बेचना तथा सात परसेंट लाभ पर बेचने से जो विक्रय मूल्य में एक सौ नब्बे रुपया का अंतर होता है, ठीक है। तो विक्रय मूल्य में कितना, एक सौ नब्बे रुपया का अंतर होता है। हमें पूछा कि क्रय मूल्य कितना है, बस ये पूछा है, ठीक है। मतलब बोल रहा है, ठीक है, कि किसी वस्तु को हम लोग नौ परसेंट प्रॉफिट पे बेचते हैं, लाभ पे बेचते हैं, और किसी और उसी वस्तु को हम सात परसेंट लाभ पर बेचते हैं, तो दोनों का जो डिफरेंस होगा उसमें कितना रुपया का होता है, एक सौ नब्बे रुपया का। जो बोला हम वो कर देंगे। देखो तो हम क्या करेंगे, सीपी मैंने लिखा, ठीक है, एक सौ नौ रुपया में हमने बेचा, एक सौ नौ परसेंट पे बेचा, ठीक है, और माइनस, ठीक है, हमने यहाँ क्या किया, आपको फिर से सीपी लिया और इसको कितना कितना एक सौ नौ और एक सौ सात परसेंट, क्योंकि हम प्रॉफिट में बेच रहे हैं, यहाँ नौ परसेंट प्रॉफिट में, यहाँ नीचे आप सौ भी लिख सकते हो, अगर इसको आप हटा दोगे यहाँ परसेंटेज से तो यहाँ सौ लिख सकते हो, और यहाँ क्या लिखोगे कितना वन नाइन जीरो लिखोगे, तो इधर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका वन नाइन जीरो। इसको भी मैं एकदम अच्छे से समझा रहा हूँ, इसको आप डायरेक्टली कर सकते थे, मैं बताता हूँ कैसे। वन नाइन जीरो, ठीक है, और ये हो जाएगा C P one nine one zero nine और सी पी वन जीरो सेवन, तो कितना हो जाएगा टू इंटू सी पी आ जाएगा यहाँ, और यहाँ क्या हो जाएगा वन नाइन जीरो इंटू सौ, तो सी पी कितना हो जाएगा, अगर आप इसको काटते हो टू से तो ये हो जाएगा आपका वन नाइन जीरो इंटू फिफ्टी, तो नाइनटीन फाइव जा ninety five, nine five double zero आपका आंसर हो जाएगा, जो कि है आपका आंसर ये, ठीक है। विद इन ए सेकेंड कैसे कर सकते हैं, आपको देखा दोनों दोनों सीपी तो दोनों के केस में सेम ही है, मतलब इन दोनों का डिफरेंस से हमें मतलब था, तो टू परसेंट इक्वल टू आपका कितना होता है, आपका वन नाइन जीरो होता है, तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा आप इससे डायरेक्टली भी निकाल सकते थे, ठीक है। पर बेटर है कि आप इसको अभी इग्नोर करो, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप इस तरीके से करना क्योंकि आपको इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है, एग्जैक्टली समझ में आ गया होगा। चलो तो ये पांच क्वेश्चन तो आशा करता हूँ आज आपने मैक्सिमम स्कोर किया होगा। अगर चीज़ें आप तक पहुँच रही है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, या कुछ चेंजेस आप चाहिए तो वो भी बताइएगा। आपका हर तरीके का कमेंट का हमें इंतजार रहता है। और एक चीज़ और कीजिएगा, देखिए लाइक अगर आप नहीं करोगे तो ये चीज़ें दूर तक नहीं पहुंच पाएगी, ठीक है। तो एक लाइक करके जरूर जाइएगा। धन्यवाद।